सेवा शेत्र का बदलता स्वरूप तक्निकी शेत्र में हो रहे नवीन अविश्कारों से सेवा शेत्र का स्वरूप बदलता जा रहा है इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव बैंकिंग, बीमा इवं बिजनस सेवा में देखा जा सकता है यही कारण है कि केवल दो प्रतिशत लोग इस उप्षेत्र में रोजगार पाते हैं परन्तु इनका योगदान सकल घरेलू उत्पाद में 17 प्रतिशत है 1990 के प्रारंब में संचार तक्निक में आश्चर जनक परिवर्तन हुआ परणाम सरूप सुचना प्राद्योगी की पर आधारित कुष नवीन सेवाएं जिसे कंप्यूटर, इंटरनेट कैफे, ATM, कॉल सेंटर, सॉफ्ट्रे कंपनी इत्यादी की सेवाएं प्रारंब हो गई दशकोपोर वो बैंकों की सेवा मुख्यता कर्मचारियों पर निर्भर थी, परन्तु सुचना प्राद्योगी की ने बैंकों की सेवाओं को कई गुना बढ़ा कर बैंकिंग सुविधा को घर घर तक पहुचा दिया है आज ATM के माध्यम से रुपे जमा करना एवं निकालना, क्रेडिट कार्ट से रिंट प्राप्त करना, रुपेओं को एलक्ट्रोनिक अंतरन के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना आसान हो गया है आज वैश्विक से वाएं जैसे परामर्ष, बातचीत, सूचना भेजना, परिक्षाओं के लिए आवेदन करना, ये सभी कारी सूचना प्रोध्योगी के माध्यम से ही संभव हो पाए हैं आज मोबाइल, कम्प्यूटर एवं इंटरनेट से किसी भी शेत्री की जानकारी ततकाल प्राप्त की जा सकती है बीपियोग का उप्योग करके सेवा शेत्र ने अपनी सीमा को और अधिक बढ़ा दिया है जैसे कॉल सेंटर में कारेरत कर्मचारी, अमेरिका को विभिन सेवाए कम्प्यूटर इंटरनेट के माध्यम से दे देते हैं अगर अमेरिका का निवासी अपने बैंक खाते या अस्पताल संबंदी सुचना प्राप्त करना चाहता है तो वा दिये गए नंबर पर कॉल करता है कॉल सेंटर से व्यक्ति उनके कम्प्यूटर रिकॉर्ड को देख कर जवाब दे देता है उसे इस कॉल सेंटर के माध्यम से जवाब प्राप्त होता है यहीं BPO कहलाता है कम्पनी अपनी लागत कम एवं लाब अधिक करने के लिए ऐसी एजन्सी से सेवाए लेती है सेवा चेत्र में कम्प्यूटर और उनसे जुड़ी प्रोध्योगी की का निर्यात कर भारत विश्व के अन्य देशों से बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा प्राप्त कर रहा है पहले की तुलना में यह एक महत्पूर उपलब्दी है इससे हमें अन्य वस्तों को आयात करने का अवसर मिलता है सेवा चेत्र में चुनोतिया इस शेत्र में काफी चुनोतिया है सबसे बड़ी चुनोति है रोजगार के अवसरों में विद्धी करना आज सेवा चेत्र का योगदान सकल घरेलू उत्पाद GDP में 57 प्रतिशत है वही रोजगार के इस शेत्र की सहभागिता 25 प्रतिशत है सेवा चेत्र के कुछ चेत्र ऐसे हैं जिनका सकल घरेलू उत्पाद में योगदान तो अधिक है परन्तो इससे बहुत ही कम लोगों को रोजगार मिल पाता है जिसे बैंकिंग एम सॉफ्ट्रेर की सेवा है एक और इन सेवाओं के लिए उच्च प्रसिक्षित कर्मिचारियों की आवशक्ता होती है दूसरी तरफ इसमें ऐसे उप्षेत्र हैं जिनमें बहुत अधिक लोगों को रोजगार प्राप्त हुआ है परन्तो जीडीपी में इनका योगदान काफी कम है जैसे छोटी वैपार वस्व रोजगार में काम करने वालों की संख्या अधिक है और इनका उत्पादन में योगदान सीमित है इससे सेवाओं शेत्र का दोहरा रूप दिखाई देता है संगटित शेत्र में रोजगार के अवसर अपेक्षक्रित काफी कम है वर्ष 2019 से प्राप्त आखडों के आधार पर संगटित शेत्र में कारे करने वाले सेवाओं शेत्र के कर्मचारियोई की संख्या लगभग 30 प्रतिशत है जबकि असंगटित शेत्र में कारे रत कर्मचारियोई की संख्या 70 प्रतिशत है सेवा शेत्र की एक और चुनोती है ठेकेदारी प्रथा यह ज़्यादा तर असंगठित शेत्रों में पाई जाती है यह सेवा नियोजगों के लिए तो लाबदाई है परंतु श्रमिकों के लिए नहीं बहुत से सेवाएं क्रिशी एवं वी निर्माण से जुड़ी हुई है जैसे व्यपार एवं परिवहन की सेवाएं यदि क्रिशी एवं वी निर्माण उद्योगों का विस्तार होता है तो इससे उत्पादन बढ़ेगा और व्यपार तथा परिवहन सेवाओं की मांग में भी व्रिद्धी होगी साथ ही रोजगार एवं सकल घरेलू उत्पाद GDP भी बढ़ेगा इस प्रकार हर एक शेत्र की व्रिद्धी दूसरे शेत्र की व्रिद्धी पर निर्भर करती है